मकर राशि वालों का आज का दिन यानी कि 14 फरवरी 2021 का दिन कैसा बीतेगा।
मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ 14 फरवरी 2021 के पंचांग के बारे में। मित्रों, आज तिथि है तृतीया, नक्षत्र है पूर्वा भाद्रपद, पक्ष है शुक्ल पक्ष, दिन है रविवार। आज के दिन सूर्य उदय का समय है सात बजे में, सूर्य अस्त का समय है छः बज के दस मिनट में। ऋतु है शिशिर। आज का दिन काल है ग्यारह घंटे नौ मिनट चौबीस सेकंड का। महीना है माघ। आज के दिन शुभ समय शुरू होता है बारह बज के चौदह मिनट ए एम से बारह बज के छप्पन मिनट पी एम तक। अशुभ काल शुरू होता है चार बज के इकतालीस मिनट पी एम से पाँच बज के पच्चीस मिनट पी एम तक। राहु काल शुरू होता है चार बज के छियालीस मिनट पी एम से छः बज के दस मिनट पी एम तक। दिशाशूल है पश्चिम दिशा की ओर। तो ये था आज का पंचांग। इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है तो आप उसे भी देखें ताकि आपका आने वाला समय बेहतर एवं शानदार हो सके।
मित्रों, यदि आप गाड़ी चलाते हैं तो आने वाले समय में गाड़ी चलाते समय आपको सावधानी बरतनी होगी, क्योंकि आने वाले समय में ऐसी संभावना है कि गाड़ी चलाते समय यदि आप कोई भी लापरवाही करते हैं तो आपको चोट चपेट लग सकती है। मित्रों, आने वाले समय में आपके खर्चों में बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी होगा, लेकिन खर्चों में बढ़ोतरी के साथ में आपके आमदनी में भी बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी होगा, जो कि आपके खर्च एवं आपके आमदनी को संतुलित कर देगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप कोई भी सामाजिक उत्सव में भाग लेते हैं तो यह आपके लिए, आपके सामाजिक छवि के लिए बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। आने वाले समय में यदि आप किसी भी सामाजिक उत्सव में भाग लेते हैं तो प्रभावशाली व्यक्तियों के संपर्क में आने का मौका आपको अवश्य मिलेगा।
मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके प्रेम संबंध, आपके लव लाइफ की बात करें तो आने वाले समय में आपका प्रेम संबंध बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक आने वाले समय में किसी नए काम की शुरुआत करना चाहते हैं तो आने वाले समय में किसी भी नए काम को शुरू करने से आपको बचना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में आपके व्यापार, आपके व्यवसाय के क्षेत्र में आपके समय का साथ, आपके समय का सपोर्ट आपको नहीं मिलेगा। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में आपके लिए अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक क्या है। मित्रों, टोटका बहुत ही ज़्यादा सामान्य है। आने वाले समय में आपको गौ आश्रम में, गौशाला में अपनी क्षमता के अनुसार कुछ दान पुण्य करना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली अंक है छः यानी कि सिक्स। आपके लिए भाग्यशाली रंग है नारंगी एवं सुनहरा। तो यही था आपके आने वाले समय का राशिफल। तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट कर दें। इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।